Hello dear students, welcome to the class. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सेकंड का video number four. Second chapter था हमारा आवर बॉडी, जिसमें आपने बॉडी पार्ट्स लर्न किए थे। फिर नेक्स्ट आपने आर्म्स और legs के बारे में पढ़ा था। नंबर थ्री आपको मैंने ये बताए थे आपके सेंस ऑर्गन्स, और इसके लिए आपको मैच द फॉलोइंग करने का बोला था मैंने होमवर्क में। फाइव सेंस ऑर्गन्स कौन कौन से थे हमारे? Eyes, nose, tongue, ears and skin. आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे वर्क, कि हम हमारे हैंड से और हमारे लेग से क्या क्या काम करते हैं। We can do many things with our hands and legs. हम हमारे हैंड से यानी हमारे हाथों से एंड लेग से यानी पैरों से बहुत सारा काम कर सकते हैं। Look at these pictures, in pictures को देखो and write the actions. Write यानी लिखो, एक्शंस यानी काम। बिलो ईच पिक्चर, बिलो यानी नीचे, यानी आप अपने हाथों से और पैरों से कौन कौन सा काम कर सकते हो, आप इनको पिक्चर को देखो और इनके नीचे लिखो। ये देखो एक बच्ची है जो इस बक्से को धक्का लगा रही है। धक्का लगाने को बोलते हैं पुश। क्या बोलते हैं बेटा? पुश। तो ये है पुश। यहाँ पे लिख दिया हमने P U S H, push. Push यानी धक्का देना। फिर ये है, ये अपने हैंड से क्या कर रहा है, लिख रहा है कुछ, तो W R I T E, write यानी लिखना। फिर है ये बच्ची बैडमिंटन खेल रही है, तो P L A Y, play यानी खेलना। ये क्या कर रहा है? ईटिंग, खाना खा रहा है, तो ईटिंग यानी ईट यानी खाना। फिर ये क्या कर रहा है? साइकिलिंग यानी साइकिल चला रहा है। C Y C L I N G. फिर ये क्या कर रहा है? रस्सी कूद रहा है, तो रस्सी कूदने को क्या बोलते हैं? S K I double P I N G, skipping. Skipping यानी रस्सी कूदना। अब ये है, ये देखो टायर वाले इसके शूज़ हैं, अब इस पे घसीट घसीट के ये एंजॉय करेगा, तो इसको बोलते हैं स्केटिंग। क्या बोलते हैं बेटा? Skating. S K A T I N G, skating को स्केटिंग ही बोलते हैं। फिर ये अपने पैरों से लात मार के फुटबॉल खेल रहा है, तो लात मारने को बोलते हैं K I C K I N G, kicking. Kicking यानी लात मारना। तो ये सारे वो वर्क थे जो हम अपने हैंड से और हमारे लेग से हम कर सकते हैं। ओके, चलिए अब देखते हैं हमारी एक्टिविटीज़।
Tick right the correct option. Option जो राइट है उनके सामने आपको टिक लगाना है। वी हैव ब्लैंक आईज. हमारी आंखें कितनी होती है बेटा? कितनी आईज होती है हमारी? थ्री या फोर या two? Two. Yes, very good. तो यहाँ पे लिखेंगे राइट। और ईयर्स हेल्प अस टू, हमारे कान क्या काम के होते हैं? सी यानी देखने के, स्मेल यानी सूंघने के, या फिर हियर यानी सुनने के। कान क्या काम के होते हैं? यस, हियर सुनने के। Very good. Our skin is very, हमारी स्किन कैसी है? हार्श, सॉफ्ट या हार्ड? हाथ लगाए खुद देख लीजिए कैसी होती है, सॉफ्ट सॉफ्ट। तो यहाँ पे लिखेंगे right. We have a blank in our mouth. हमारे माउथ में, माउथ यानी हमारे मुंह में, M O U T H, एक क्या होती है? T O N G U E tongue, या फिर ईयर्स यानी कान, या फिर नोज यानी नाक। टंग, वेरी गुड। तो एक जीभ होती है हमारे मुंह के अंदर। ओके, अब ये है आपका होमवर्क, इसी चैप्टर का है। इससे पहले मैंने आपको होमवर्क में ये दिया था, मैच द फॉलोइंग करने का बोला था, आपने ये कर लिए होंगे। अब इसी के नीचे जो स्पेस बचा है आप वहीं से ये वर्क स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपका पेज भर गया है तब भी आपको न्यू पेज लेना है, अदरवाइज़ आप उसी के नीचे से करोगे। और जब न्यू चैप्टर होता है, जैसे कि चैप्टर खत्म हो गया, अब न्यू चैप्टर आ गया, तो आपको न्यू पेज लेना है। ये आपका होमवर्क है। P U S H push यानी धक्का देना, राइट यानी लिखना, प्ले यानी खेलना, ईट यानी खाना और किक यानी लात मारना। ये ओनली फाइव एक्शन है। One two three four and five. तो ये आपको साथ में लर्न ही, सॉरी लर्न भी करनी है। साथ साथ लर्न भी करोगे और राइट भी करोगे। करोगे ना? बोलो yes yes, very good, thank you.